सोने दी इट माइया, रब तैनू कलम दिती, एडे जुल्म ना लिख माइया।
क्या देख रहा है भाई? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो।
मेरी आंखों में आज गुस्सा है। मैं अपने श्री श्री हार्दिक जय, जय हो मेरा तैतीस नंबर जर्सी। मैं आज अपने उस्ताद जी के साथ हूँ। असवैधानिक, असवैधानिक ही होता है ना, हाँ, असवैधानिक तरीके से पिटाई की गई है मेरे पांडु भाई की।
किस्मत ने
घुमाया, मुंबई इंडियंस पहुंचाया, हूँ यारों का मैं यार, दुश्मनों का दुश्मन, देख लग गए लंदन।
एक ही बात कहूंगा, rohit sharma के साथ गलत नहीं करना चाहिए था। शरीफ इंसान की आत्मा दुखाई है तुम लोगों ने और उन तमाम करोड़ों फैंस का दिल तोड़ा है जो rohit sharma के साथ अटैच थे। और मुंबई इंडियंस में अगर rohit sharma का कंट्रीब्यूशन हटा दो, अब तुम्हारी कैबिनेट में जो ट्रॉफी रखते हो ना, वहां डब्बा रखा रह जाएगा, कुछ नहीं है। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर भाई लोगों। आ जाओ जरा करते हैं बातचीत।
मे आई कम इन? नहीं, ये काली स्क्रीन नहीं है भाई साहब, ये मेरे महान देश के महान, देश तो महान है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये उस महान देश के बहुत ही महान ऑलराउंडर की जिंदगी है। हाँ, काली वाली जिंदगी काली हो चुकी है। हाँ, आ जाओ गाना पेश करते हैं। लंबा हैरी मैडम लंबा, तेरी जान कसम ले लंबा, मैं को ना ले लंबा। लंबा नहीं लूंगा, क्यों नहीं लूंगा लंबा? लंबा डाल तो दिया राजस्थान वालों ने, राजस्थान वालों ने इतना लंबा डाला भाई साहब, निकल नहीं रहा है। निकलने के लिए डॉक्टर ढूंढे जा रहे हैं, डॉक्टर कह रहे भाई साहब नहीं नहीं, इतना लंबा तो नहीं डाल निकाल सकते हैं भाई साहब, हाँ ये तो माल कंपनी को वापस भेजना पड़ेगा। मुंबई इंडियंस की मैनेजमेंट अब क्या फैसला लेगी भाई लोगों? मैं अभी भी कह रहा हूं मुंबई इंडियंस वालों, तुम्हारी टीम में कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हारी टीम एकदम खतरनाक है, बहुत ही डेंजरस टीम है तुम्हारी। बस मैं तुमको एक बात बता दूं, तुम AB Cricinfo को मना लो। हाँ, एक AB Cricinfo नाम का आदमी है, थोड़ा सा मोटा सा आदमी है, गोल मटोल सा, दिल का बहुत साफ है, बिल्कुल भी मतलब कोई मलाल उसके दिल में कोई वो नहीं है तो होता है, मतलब अच्छा आदमी है, उसको मना लो। अगर तुमने उसको मना लिया फिर तुम्हारा मामला सारा सेट बैठ जाएगा। सारे के सारे तुम्हारे जितने भी तंत्र मंत्र हैं, जितने भी तुम जो भी तुम करना चाहते हो, सब सेट बैठ जाएगा। एक गाना याद आ रहा है भाई, वैसे तो मैंने काली स्क्रीन पे गाया था, देखो कितना अच्छा गाना है, पंजाबी गाना है, हिंदी में मतलब बता दूंगा।
सोने दी इट माइया, रब तैनू।
कलम दिती ओ एडे जुल्म ना लिख माइया। आज तो सच में भाई जुल्म हो गया, आज तो ऐसा ऐसा लिखा गया है, ऐसा ऐसा हो गया है कि क्या बताऊं, कहां जाऊं, कैसे बचूं। रियान पराग मार के चला गया यार, रियान पराग उधेड़ के चला गया। रियान पराग कह रहा है हाँ भाई विसल बाड़ू कहां उधर जाना था तेरे को, कप्तानी लेनी थी, चल लंदन लग गए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उसकी गलतियों को भी हम लोग तारीफें करेंगे, वो पीआर वाले करेंगे ब्रो। देखो मेरे को पेमेंट आई नहीं है अभी तक, हाँ अभी तक मेरे को पेमेंट आई नहीं है और मैं काफी नाराज हूं इनकी पीआर से। नहीं ये क्या मतलब हुआ यार, तुम्हारे सारे गुणगान गा रहे हैं यार, मेरे को ये भी क्रिक इन्फो को भूल गए तुम। अबे तुम्हारी कृपा ही यहीं से रुकी हुई है भाई, और क्या। और मैं तो डेढ़ सौ रुपए में मान जाता भाई यार, हद होगी यार तुम्हारी। बाकी मुझे आईपीएल के बाद याद दिला देना तुम लोग, एक बहुत जरूरी एक सनसनीखेज खबर बतानी है मुझे। हाँ बताऊंगा जरूर तुमको, एकदम हिल जाओगे तुम। तो क्या कहते हो भाई लोगों? तो भाई लोगों लगभग लगभग सत्तर परसेंट लोग कह रहे हैं कि भैया हाँ इसको छोड़ देना चाहिए, इस पे ज्यादा। और देख, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं इसके गुणगान गाऊंगा, ये भूल जाना। मैं इतना कह रहा हूं कि मजे लेने छोड़ देते हैं यार इसके, उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा, उसको छोड़ दो। लेकिन भाई लोगों एक बात बता दूं मैं, अभी भी मुंबई इंडियंस के पास टाइम है, अभी भी टाइम है, अपनी गलती को सुधार लो। हालांकि अब वो इतने खड्डे में जा चुके हैं, अब वो गलती सुधारने के लायक बचे भी नहीं है, क्योंकि शुरू में ही इसीलिए बोला जाता है, देखो जब किसी से रिलेशन आप तोड़ो ना, जब किसी से आप रिलेशन तोड़ते हो, हाँ अबे नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही मजे लूंगा, हद होगी यार, मैं तो तुम्हें चेक कर रहा था, क्या क्या कहते हो यार तुम, तुमको लगता है मैं मैं ये मजे लेने छोड़ दूंगा? AB Cricinfo की जिंदगी में एक ही मकसद है, मजे लो और भाई लोगों को मजे दिलाओ। ये क्या मतलब हुआ, पांच लाख सब्सक्राइबर करा के अब कह रहा है कि अब मजे नहीं दूंगा। भाई साहब मौत नहीं रुकेगी। अब चेक कर रहा था तुम लोगों को मैं, देखो एंटरटेनमेंट कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। हाँ मेरा एल करे बंद, मैं तो ऐसे ही करूंगा भाई, मुझे तो जो दिखेगा स्क्रीन पे वही मजे लूंगा मैं। हाँ हो रखा है, कुछ नहीं हो रखा, चलो छोड़ो। हाँ लेकिन इतना जरूर कहना चाहता हूं, मोरा मोटा मोटा फट गई है, जाने दो, छोड़ दो, कोई फायदा नहीं है इसका। जरा एक बार इंटरव्यू सुन लें आप लोग। हाँ और पांच लाख अट्ठाईस हजार सब्सक्राइबर हो गए हैं, कर दो कर दो, खींच के रख दो एकदम, एक लो जी, एक बार इंटरव्यू सुनो भाई साहब का। हार्दिक, क्या लगता है कि काफी डिफिकल्ट नाइट है ना, आगे हार्दिक ए, ए करके पता नहीं क्यों बोलता है, मेरे तो एक ही नहीं समझ में आती। हाँ हाँ एक कठिन रात तो है, हमने उस तरह से शुरुआत नहीं की जैसे हम शुरू करना चाहते थे। मैं मुकाबला करना चाहता था।
मैंने ना एक इंस्टाग्राम पे रील भी डाली थी बहुत टाइम पहले, हम ना बुरी तरीके से मैच हार गए थे वेस्ट इंडीज में। वहां इसने कहा, ऐसे मैंने हिंदी रूपांतरण करा, वहां पे हिंदी रूपांतरण में लाइन आई कि मैं चुनौती देना चाहता था। फिर मैंने एक लाइन कही थी, मैं कहा यार इसके, मैंने कहा यार ये, अबे मैच हार गया, मैं कहा तू चुनौतियां ही देता रह गया वहां पे। मैं मुकाबला करना चाहता था, हम 150 160 के आसपास पहुंचने की अच्छी स्थिति में थे, बिल्कुल थे, लेकिन मेरे, हाँ मेरे, मेरे मतलब मेरे, हाँ मेरे, मैं, मैं, हाँ मैं, मैं, ये मैं, मैं ही मार गई इसको, लेकिन मेरे स्वयं आउट होने से उन्हें खेल में वापसी करने का मौका मिला, अनुमति दी। इस भाई को अभी भी लगता है अगर ये नोट आउट चला जाता ना तो सुबह अखबारों की हेडलाइन बनी होती, हार्दिक पांड्या ने पलटा मैच। अरे ये तो मेरे मुंह से निकल गई थी, तू हाईएस्ट स्कोरर होगा मेरे भाई। जय हो मेरा तैतीस नंबर जर्सी श्री श्री 108 महाराज पांड्या पुत्र उस्ताद हार्दिक जी को मैं सर झुका के नमन करता हूं। मेरे पैर भी जुड़े हुए हैं नीचे, सीधे यूं कर रखे मैंने पैर। और कृपा करके सुबह वाला वीडियो जरूर देखिए, उसमें मेरे हार्दिक जी ओ, मैंने कहा हाँ हो, मैंने कहा हो जा लॉन्च हो जा, मैंने कहा पोजीशन में तो आ चुका है बस। मैं भी बहुत कसरत करता हूं, ये जिम बना रखा है मैंने इधर, यहां मशीनें लगी हुई हैं ऑफिस के साइड में, बस समोसा समासे खा लेते हैं बैठ के उन मशीनों पे। आगे मैं चुनौती देना, मेरे को, मैं, मैं, मैं आउट होया, मेरी विकेट गिरी तो मुंबई इंडियंस को वापसी करने का मौका मिला। अरे मेरे भाई ए ज्ञानचंद, जब तू बैटिंग करने आया ऑलरेडी चार विकेट डाउन थी भाई, चार विकेट डाउन थी ऑलरेडी, ठीक। आगे मुझे और भी बहुत कुछ करने की जरूरत थी, यह ठीक है। अच्छा यार तुम लोगों को लगता होगा मैं अपने मन मन से पढ़ रहा हूं, ये लो देख लो भाई, वहां पे जो आ रहा है ना ट्रांसलेशन वो देखो, ये देखो। हाँ कहां तक पढ़ लिया था मैंने? हाँ, मेरे विकेट ने उन्हें खेल में वापसी आने की अनुमति दी, मुझे और भी कुछ करने की जरूरत थी। हम्म बहुत तेरे को तो पता, तेरे को पहले तो, तो माफी मांग अपनी मुंबई की क्राउड से। मुझे और भी ये हो गया, यह ठीक है, हमें ऐसी स्थिति की उम्मीद नहीं थी।
इसका चेहरा ही दिखा दो, चेहरे बगैर फीलिंग नहीं आती। अब ये सतह पे आ गया, सतह का मतलब पिच। अब कह रहा है मुझे ऐसी सतह की उम्मीद नहीं थी। कौन सी सतह थी ये? अरे सतह सतू ठीक थी, यहीं पे दिल्ली होती, पंजाब होती, वो हो सकता आरसीबी की खतरनाक बॉलिंग होती, तुम उनको पेल पाल देते। सतह सुतह ठीक थी यार। आप इसे हमेशा बल्लेबाज के रूप में नहीं रख सकते। मतलब वो कह रहा है देखो मैं गेंद, मैं बल्लेबाज तो हूं, लेकिन मैं सिर्फ अपने लिए नहीं सोच रहा हूं, मैं मैं गेंदबाजों के नजरिए से भी सोचता हूं। हाँ, गेंदबाजों के लिए अपनी बात रखना अच्छा होता है। यह सब सही चीजें करने के बारे में है, परिणाम के ऊपर कभी कभी हो जाता है ऐसा पाईजान। एक समूह के रूप में हमारा मानना है कि हम बहुत बेहतर कर सकते हैं, लेकिन हमें थोड़ा अधिक अनुशासित होने और बहुत अधिक साहस दिखाने की जरूरत है। तीन मैचों की ऐसी करवा चुका है, अभी तक इसको यही नहीं पता लग रहा कि साहस कैसे दिखाना है। अरे हो रखा है साहस। तुम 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 मेरे से मेरे को मना लो भाई, मुंबई वालों मेरे को मना लो। अगर मैं मान गया तुम्हारा अगले मैच में वन साइडेड करवा दूंगा जितवा के, मैच में माहौल बनता। शुभ सेवन गेमिंग भाई कह रहा है भगवान ने जब दिया उसकी कदर नहीं करी। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं भाई लोगों, जो लोग जो आप काम कर रहे हो, आज अगर आप लोगों को उसमें तरक्की नहीं मिल रही है, अटक गए हो, तुम ज्यादा मेहनत कर रहे हो, तुमसे बाकी लोग कम मेहनत कर रहे हैं, वो ज्यादा उनको रिजल्ट मिल रहा है, घबराना मत। भगवान कई बारी देने से पहले कई बारी ज्यादा चेक कर लेता है, मतलब परख लेता है। कई बारी बहुत सारों को देने के बाद चेक कर रहा होता है कि ये इसके ये लायक भी है कि नहीं है, इसके हजम हुआ कि नहीं हुआ। तो इस चीज में ना थोड़ा सा डट मतलब डट के रहना और बिलीव रखना, बारी सबकी आएगी, टेंशन मत लो। गुजरात की कैप्टनसी एक आईपीएल ट्रॉफी पर जब भगवान जब लेने पर आता है तो सब ले लेता है। मेरी बात सुनो भाई शुभ सेवन गेमिंग, इस बात को कोई भी नोटिस नहीं करता और इस बात को कोई उठाता भी नहीं है। गुजरात टाइटंस को सल्यूट है, उन्होंने उसको कप्तान बनाया। उससे पहले इस हार्दिक पांड्या का करियर खत्म था, ये टीम इंडिया से ड्रॉप था, आसपास नहीं था। जब इसको कप्तान बनाया सबने कहा था ये सबसे बड़ा बेवकूफी का फैसला है। हर क्रिकेट एक्सपर्ट ने कहा था, हर यूट्यूबर ने कहा था, हमने भी कहा था, और यह भी कहा था कि इसकी टीम दसवें नंबर पर रहेगी, लेकिन ये लोग जीत गए।
उस गुजरात, मेरा अगर करियर खत्म हुआ होता ना और मुझे गुजरात जैसी टीम मिलती और वो मुझको सपोर्ट करती, मैं मैं अरे मैं पैर धो के पी जाता उनके कि भैया तुम लोगों ने मेरा करियर बचा लिया, मुझे टीम इंडिया में वापसी करवा दी, वो भी एज कैप्टन, मतलब एज प्लेयर तो वापसी कराई ही कराई, लेकिन मुझे कप्तान तक बनवा दिया वहां पे। ये उसको छोड़ के आ गया यार। ये किससे हारा है? सनराइजर्स हैदराबाद से। आज ये राजस्थान से हारा है। जीटी ने हैदराबाद को हराया, सनराइजर्स हैदराबाद को हराया, और इसको तो पेल ही दिया पहले ही। आकाश चौधरी भाई आप कड़वा लेकिन सच बोलते हो, इसलिए आप सात आठ मिलियन वालों से ज्यादा वॉचिंग लेते हो और कुछ पर वाले हरदू को डिफेंड कर रहे हैं। आईपीएल खत्म होने के बाद बताऊंगा क्या चल रहा है game. Thank you, thank you मेरे भाई। यार हमारी ना वो एक्चुअली हमारे पास ना कोई खाम खा का बंदा नहीं आता, हमारे पास अपने वाले बंदे आते हैं। और लोग ना, मैं एक बात बता दूं, ये ना गलत फहमी है लोगों की कि लोगों को सिर्फ अच्छा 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 मीठा मीठा ही सुनना पसंद है। लोग समझदार हैं, सबको पता है ये सब मीठा मीठा बोल रहा है, ये सबको खुश कर रहा है, मतलब ये सबके फैंस को अपना बनाना चाह रहा है। भाई साहब लोग सीधा सुनना चाहते हैं, चाहे वो कितना ही कड़वा हो कितना ही मीठा हो। और यही रीजन है कि भाई लोग मेरी बात मान के सब्सक्राइब वाले बटन पे गुस्सा निकाल देते हैं। और जितना तुम सब्सक्राइब का बटन दबाते हो भाई, मेरे से तो बहुत ज्यादा जलन हो रही है लोगों को। मेरे को एक चीज और बोलते हैं लोग, तुझे तो क्रिकेट की नॉलेज भी नहीं है। अबे मैंने कब कहा है कि मैं, मैं एकेडमी चलाता हूं? मैंने कब कहा है कि मैं इंडिया खेला हूं? और ये तो तुम्हारे लिए मोटिवेशन है ना कि जीरो क्रिकेट वाला नॉलेज वाला बंदा, उसको भी भाई लोग सुन रहे हैं। वो मेरे को ये मेरे से ये थोड़ी ना सुन रहे हैं कि बैटिंग कैसे करनी है। हम तो यहाँ के मजे लेते हैं कि ये करके क्या गया है। हम किसी को बैटिंग थोड़ी ना सिखाते हैं। हम किसी का पैर कहाँ है, हाथ कहाँ है, कान कहाँ है, नाक कहाँ है, खोपड़ा कहाँ है, ये थोड़ी ना सिखाते हैं। वो तो उनके कोच सिखाएंगे यार। भाई साहब हम हम तो खाना टेस्ट करके ये बता सकते हैं कि मजा आया कि नहीं आया, सीधी सी बात है। हम किसी के रसोई में जाके ये नहीं बताएंगे कि यार मैं बना के खिलाता हूं तेरे को, नहीं। हम तो भाई साहब चम्मच लेंगे, यूं कर देंगे या फिर <laughs> मजा नहीं आया भाई, बस ये वाली कहानी है। तो ये तो मोटिवेशन है तुम्हारे लिए भाई, जो जलते हैं। देखो अभी मैं तुमसे बात कर रहा हूं ना, दो, आगे बढ़ते मजा बहुत आ रहा है मुझे, थैंक यू सो मच। और ये तुम लोगों की वजह से है। मैंने आज तक कभी केक नहीं काटा अपने, एक लाख हो गए, दो हो गए, तीन हो गए, कभी नहीं काटा भाई लोगों। वन मिलियन पे भी नहीं काटूंगा। एक ही दिन काटेंगे जिस दिन सारे भाई लोग मिलेंगे, और कभी ना कभी तो वो पॉसिबल होगा। गजब है भाई साहब यार, अबे केक काट के दिखा रहे हो लोगों को, उन्हीं की वजह से तो हुआ है। वेट करना उस केक का, बहुत बढ़िया वाला काटेंगे। अभी तुम काटते चले जाओ लोगों का इसी तरीके से। Thank you so much, thank you Akash. Aniket भाई कह रहा है, अनिकेत भाई ने कुछ लिखा नहीं है लेकिन पैसा काफी भाई ने इन्वेस्ट कर दिया, थैंक यू ब्रो। अभी ये मैं पिछले लाइव के मैसेज पढ़ रहा हूं, तीन चार हो रहे हैं, इसके बाद इस इस लाइव के शुरू कर दूंगा। कोबरा भाई, पाजी प्लीज चेक प्राइवेट मैसेज। अबे तू प्राइवेट मत बोला कर कोबरा, जब तू प्राइवेट बोलता है ना, भगवान कसम मुझे एमएमएस वाली फीलिंग आती है। और ये लोग गलत गलत सोचते हैं, ये सोचते हैं इसको पता नहीं क्या भेज दिया होगा। हाँ भाई ऐसा मत करा करो यार, क्या भेज दिया, फोटो भेजी तुमने तो प्राइवेट में। पूनम पांडे वाला, अरे यार भाई मैंने पूनम पांडे को रीट्वीट किया है। ये जो पूनम पांडे बोल रही है ना, इस पे मैं रीट्वीट कर चुका हूं ऑलरेडी। क्या बात कर रहे हो, जाके देखो जरा, ऑलरेडी रीट्वीट किया हुआ है मैंने। मैंने उसको कहा है अभी चलते हैं ट्विटर पे थोड़ी देर में, दे दो थोड़ा आधा आधा पौना घंटा दे दो फिर चलते हैं। आ, ये मैंने रीट्वीट किया उसको, मैंने कहा तू तो रहने दे दीदी, मैंने कहा तू तो चुप ही रहे। धूमिल ध्रुमिल ध्रुमिल कह रहा है M I ban Rohit Sharma poster inside the stadium. ओ यार क्या क्या बैन कर लोगे तुम, मजा आ रहा है बस। सार्थक थैंक यू ब्रदर, लिखा कुछ नहीं है। कमल यूट्यूब, अब यहां से आज वाले मैसेज चालू कर रहा हूं। राम राम भाई, मजा आ गया, राम राम भाई सबको, और मजा आ गया भाई, बिल्कुल आ गया। अंशु टेन, छपरी लो स्कोर मैच में बॉलिंग नहीं कराया। यार ये मैं बता रहा हूं आप लोगों को, ये इसकी नीयत में खोट है भाई, और मुझे यही चीजें इसकी ठीक नहीं लगती हैं यार। अच्छा वाला क्रिकेटर है, बैटिंग ठीक कर लेता है, बॉलिंग ठीक कर लेता है, फील्डिंग भी ठीक ही कर लेता है, कैच कुछ भी थोड़ी लेता है, देखो कूद काद के। इसकी ये पता यार, देखो सवाल सारा नीयत का है भाई। बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी जेब में सिर्फ पांच सौ रुपया पड़ा होता है, लेकिन वो पांच हजार रुपए खर्चने की नीयत रखते हैं। बता दो झूठ झूठ बोल रहा हूं तो मैं। और कितने सारे लोग होते हैं भाई, करोड़ों रुपया पड़ा है लेकिन दस रुपए नहीं छूटता उनकी जेब से यार, हाथ से। नीयत नहीं है, नीयत का मसला है सारा का सारा यार भाई।
मेरी जब चार हजार सैलरी होती थी ना, मैं उस दिन भी अपने आप को बहुत अमीर समझता था, और आज देखो भगवान की दया से साढ़े बारह तेरह हजार रुपये बन जाता है कटकटा के। आज भी मैं अपने आप को अमीर समझता हूं। एक दिन आएगा जब मैं भी आईफोन खरीदूंगा, एक दिन आएगा जब मैं भी पीछे ऊंची कमर वाली चेयर खरीदूंगा, एक दिन आएगा जिस दिन मैं भी सेकंड हैंड दूसरी गाड़ी लूंगा। Thank you so much. Arpit Patel, कौवे को ऑस्कर दे दो, इतनी ओवर एक्टिंग क्यों करता है ये, हैशटैग बिहेव। आज तो थोड़ी ठीक ही थी, आज ज्यादा नहीं थी, आ, आज तो था नहीं ना कुछ एक्टिंग करने को भी। देखो ना तो फील्डिंग फुल्डिंग लगाने का मौका मिला, जब तक ये सारे जाके खड़े हुए तब तक भाई स्कोर आधा तो बन लिया था। ये तो थोड़ा बीच में थोड़ा सा राजस्थान स्लो हो गई कि चलो यार थोड़ा सा स्लो हो जाओ, ऐसे ठीक नहीं लगता, तो ये है। <laughs> कह रहा है कह रहा बारह तेरह हजार, बारह तेरह हजार डेली के। अबे नहीं बे सुदामा, ऐसा नहीं है, डायलॉग बोला है, डायलॉग को डायलॉग समझो मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं। शोभित, शोभिक, शोभिक भाई जान याद रखना एमआई प्लेऑफ में क्वालिफाई जरूर करेगी। यार भाई फिर आप मेरे को सुन नहीं रहे हो, म्यूट करके देख रहे हो। फिर देखो म्यूट करके मत देखो, मैं वो वाला नहीं हूं कि जो म्यूट में भी मजा दे दूंगा, नहीं सुन लो। मैं ये भी अभी भी कह रहा हूं आपको, ये टीम बहुत तगड़ी है, ये टीम कईयों से तगड़ी है अभी भी। इस टीम में एक इशू है कि ये जो बिना मतलब का खाम खा जो इन्होंने जो ले लिया है ना पंगा अपने साथ मुंबई वालों ने, मुंबई मैनेजमेंट ने, ये नहीं लेना था। अब मैं ये तो नहीं कह रहा हार्दिक को निकाल दो, बाहर फेंक दो, ये बकवासबाजी छोटे सस्ते यूट्यूबर कर भी रहे होंगे, मैं ये हरकतें नहीं करूंगा। मैं वही बात करता हूं जो कि प्रैक्टिकल होगी और जिसका कोई सेंस बनता होगा। उठा उठू के कोई नहीं फेंकता होता इस तरीके से। और rohit sharma दोबारा कप्तान बनेगा भी नहीं और बनाना भी नहीं चाहिए और उसको बनना भी नहीं चाहिए। लेकिन अभी हार्दिक जीतेगा, आने वाले मैचेस वो जीतेगा, ऐसा नहीं हो सकता है। बट हाँ इतना जरूर है कि अभी भी वो क्वालिफाई कर सकते हैं अगर वो मैं अब पता क्या होता है, हाथ मिला लेना, गले मिला लेना, इससे फर्क नहीं पड़ता जब तक दिल नहीं मिलते ना भाई आपस में। देखो हम सब वो लोग हैं जो गली मोहल्ले के लड़के इकट्ठे करके, बच्चे इकट्ठे करके हमने सबने क्रिकेट खेली हुई है, तुमने भी खेली हुई है, मैंने भी खेली हुई है, स्कूल में भी खेले हुए हैं हम, ठीक है। बहुत सारे लड़के यहाँ पे ऐसे हैं जो डिस्ट्रिक्ट भी खेल रहे हैं, बाकी भी खेल रहे हैं, ठीक है, ओके हो गया। जब तक आपके दिल नहीं मिलते ना, जब तक कुछ होगा नहीं। तुम लोगों ने वीडियो बनाने के चक्कर में, तुम लोगों ने मतलब मुंबई इंडियंस के मैनेजमेंट ने लोगों को दिखाने के लिए तुमने वीडियो तो बना ली, गले तो मिलवा लिया, अरे दिल कैसे मिलाओगे भाई साहब? दिल नहीं मिलेंगे जब तक कुछ नहीं होगा।
अनुराग आनंद, भाईजान हार्दिक पे अब हाथ हल्का रखते हैं, ज्यादा कॉन्फिडेंस डाउन हो गया तो इंडिया की टीम पे इफेक्ट आएगा। इंडिया की टीम पे वैसे भी इफेक्ट आएगा, वो वैसे भी आएगा, वो वैसे भी, क्योंकि मन मर्जी का सौदा है ना भाई इसका, तो मन मर्जी, बाबूजी का मन मर्जी का काम है इसका। तो तुम्हें क्या लगता है इसका दिल नहीं होगा? rohit sharma इसको कहेगा चल बॉल डाल रहे, तो बॉल तो इसको डालना पड़ेगा, पर मन से डालेगा नहीं है, क्योंकि आज दिल नहीं है भाई साहब का। जिस दिन दिल होगा उस दिन पाकिस्तान के तीन चार आउट कर देगा। जायसवाल के थ्री फेलियर आ गए हैं। नहीं, मैं फेलियर तो नहीं कहूंगा, एक मैच में बारह में चौबीस हैं, दो फेलियर जरूर कहूंगा, और ये बड़ा रेयर है और ये अच्छी बात है। ये अच्छी बात इसलिए है, आप देखो, देखो मैं अलग तरीके से देखता हूं इन चीजों को। अगर आप राजस्थान के फैंस, और मैं चाहता हूं राजस्थान के फैंस इस बात में एग्री जरूर करें, राजस्थान वालों तुम लोगों का मुझे चाहिए इसमें। राजस्थान तीन मैच हारा है, सॉरी गलती हो गई, राजस्थान तीन मैच जीता है लगातार, बिना जॉस बटलर के कंट्रीब्यूशन के, बहुत बड़े कंट्रीब्यूशन के, बहुत बड़ा क्या छोटा भी नहीं है उसका तो, यशस्वी जायसवाल का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन नहीं है, संजू का एक ही मैच में परफॉर्मेंस है, समझ में आ रही बात? जुरेल का कोई ऐसा नहीं है कि भाई उसको बहुत ज्यादा बैटिंग आई हो या उसने बहुत बड़ा कर दिया हो कुछ, छोटा छोटा काम वो भी कर रहा। हिटमायर का भी कोई अभी ऐसा कोई है नहीं खास रोल। तो भाई अभी वो जीत रहे हैं, तुम बस इतना सोचो जब वो क्लिक करेंगे तो ये आसपास नहीं लगने देंगे अपने। ट्रेंट बोल्ट का पिछला मैच बहुत खराब था, फिर भी जीत गए। आज ये संदीप शर्मा को भी बाहर करके जीत गए। तो ये होती है टीमें, वो गले मिलना गले पड़ने से कुछ नहीं होने वाला, दिल मिलने चाहिए सबसे पहले। 530 के सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन मैं अभी भी उम्मीद कर रहा हूं कि नहीं यार वो अच्छे करवा दिए तुमने, मैंने 530 ही मांगे थे। चलो अब तुम अपनी श्रद्धा के अनुसार जितना भी इकतीस बत्तीस तैतीस जितना भी चौंतीस पैंतीस देख लो, मतलब जैसा भी तुम चाहते हो। नहीं नहीं भाई अनुराग भाई, हम तो हल्का ही हाथ रखेंगे अब रोहित हार्दिक पे, क्योंकि कितना बोले वो तो सुधर ही नहीं रहा, वो तो सुधर ही नहीं रहा। अब तो ठीक है, खत्म करो। लेकिन देखो मौज रुकनी नहीं चाहिए, मौज चलती रहेगी। डॉक्टर घोष भाई थ्री जीरो छपरी तो गयो, अब क्या होगा भाईजान? छपरी ने हाईएस्ट स्कोर बनाया एमआई के लिए, ओपनिंग बॉलिंग भी नहीं आया, फिर भी लौटा।
वो भी अच्छा फिर भी लौटा खाली हाथ। इसने अंबानी का नमक खाया है। नहीं नहीं नहीं, वो आखिरी में जो तुमने लिखा है वो नहीं लिखना, ज्यादा गुस्सा कर गए हो तुम। अपना भाई है यार, ऐसी बात नहीं। देखो ना चेहरा देखो कितना मासूम चेहरा है। मुझे भाई का चेहरा देख के देखो गाने कितने गाने आ रहे हैं। एक तो वो एक गाना मुझे बहुत ही याद आता है इसकी सिचुएशन पे अभी, क्या था वो, आ, इंसाफ कर दो मुझे माफ कर दो, दे दो मुझे सारे ही पता नहीं क्या गम जख्म सारे दे दिए भाई को। तो इसको छोड़ दो अब थोड़ी देर के लिए यार, कोई बात नहीं। बाकी रही बात इसने अंबानियों का नमक खाया है, अंबानियों का नमक तो भाई पूरा दे नहीं भाई, अम, भाई मेरी सुनो बात, अंबानी साहब अडानी साहब कितने ही अमीर हों भाई साहब, नमक तो टाटा का ही खा रहे हो तुम। अब तो खैर मार्केट में और भी बहुत सारे आ गए, पहले ये डायलॉग चलता होता था, पहले डायलॉग चलता होता था ये। तो रही बात देखो, और मैं पता क्यों खुश होता हूं मुंबई की हार में, देखो यहाँ बहुत सारे नए भाई लोग भी हैं, पुराने भी हैं, जिनको पुराने पता है, जो पुराने भाई हैं उनको तो पता ही है, जो नए हैं उनको बता देता हूँ जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। भाई लोगों, मेरे अंबानी साहब के साथ रिश्ते ठीक नहीं हैं। हमारे एक्चुअली बड़े बिजनेसमैनों के साथ ऐसा अक्सर हो जाता है, अक्सर ऐसा हो जाता है। देखो आप लोगों ने मुझे कभी भी अंबानी साहब के साथ नहीं देखा होगा और आप देखेंगे भी नहीं। वो अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं और मैं अपने आप से छोटा बड़ा तो किसी को मानता ही नहीं। मतलब हैं हम टक्कर में हैं हम, हमारा जो टर्नओवर है वो ऑलमोस्ट सेम ही है, तो रिश्ते ठीक नहीं है। अभी देखो ना शादी में अडानी साहब आए, अंबानी साहब तो वहीं थे ही थे, उनका तो चलो फंक्शन ही था। तो इधर से फिर क्या हुआ, इधर से फिर मुझे ही बैक स्टेप लेना पड़ा, नहीं तो फिर हम तीनों इकट्ठे हो जाते वहां। होता कुछ नहीं है, थोड़ा मन मन भेद होता है एक्चुअली, तो मैं थोड़ा पीछे ही रह जाता हूँ फिर कि मैंने कहा ठीक है भाई तुम देख लो अपना जैसा भी करना है। अब जैसे परसों चौथे मुझे बारह हजार करोड़ कहीं इन्वेस्ट करना था, खबर आई कि अडानी साहब ने वहां पंद्रह हजार करोड़ इन्वेस्ट कर दिया। यार एक मैसेज कर दिया होता यार, देखो ना एक मैसेज ही छोड़ दिया होता। अरे भाई बता दिया करो ना कि यार मैं करने वाला हूं डील। पता नहीं क्या करते हैं यार ये लोग। तो इनकी टीम जब हार जाती है ना तो मुझे मजा बहुत आता है। अब आप कहोगे भैया आप इतने ही अमीर हो तो फिर टीम ही खरीद लो। नहीं, मैं देखो मैं ना ऑलरेडी पंजाब से ग्रस्त हूं, आरसीबी से ग्रस्त हूं, तो मैं ये नहीं चाहता हूं कि मैं एक और ट्रोमा सेंटर बनाऊं। ये एक दो ही ठीक है भाई, इन्हीं को झेल लेंगे।
निखिल मोरे, भाई हार्दिक की कैप्टनसी bumrah की फॉर्म ना खराब कर दे world cup से पहले। नहीं नहीं, bumrah तो ठीक चल रहा है, हार्दिक की कैप्टनसी से घंटा किसी को फर्क नहीं पड़ रहा है बाय the way. यार लड़के सारे रन बना रहे हैं आज तो, चलो कलेक्टिव एक फेलियर हो गया आज, ज्यादा हार्दिक की गलती नहीं है भाई, तुम 20 पे 4 हो गए, इसमें उसकी क्या गलती है? उसने तो आके देखो ना फटी में रन बनाए हैं, दाएं बाएं मार कहीं रहा था, जा कहीं रही थी, पर फिर भी रन तो उसने किए ना भाई। देखो ये क्रेडिट तो मुझे देना पड़ेगा उसको, मेरा स्टाइल अलग हो सकता है लेकिन मैं क्रेडिट तो दूंगा मेरे चपुर भाई को। जकास गुरु भाई कल बोला था ना RR जीतेगी। अच्छा तुमने कल बोला था, अच्छा अच्छा अच्छा, अरे मैंने तुम्हारे ही ऊपर तो वीडियो बनाई थी सुबह, अरे यार thank you मेरे भाई। ओमकार रे भाई आपने वो ऐड देखी है, चपरू अश्विन को बोलता है क्यों धुलवा रहा है, हम धो देंगे। हाँ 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 हाँ, अरे वो देखो ड्रीम इलेवन की ना काफी सारी अच्छी ऐड चल रही है, काफी इंटरेस्टिंग ऐड चल रही है। मुझे खैर पर्सनली जो सबसे अच्छी लगती है ना, मुझे वो ऐड लगी है सुनील शेट्टी, राहुल और विराट रोहित वाली, मुझे सबसे अच्छी वो लगी है। मतलब उसमें ना जो राहुल का ऐसे एक अजीब सा बेचारे का काट दिया जैसे ना एक्सप्रेशन आता है मासूम सा, वो बड़ा अच्छा लगता है उसमें। आगे तुमने कहा RR top three need to be more clinical, RCB will bounce back. नहीं, आरसीबी will bounce back, उनके पास ऑप्शन भी कोई नहीं है बाउंस बैक के अलावा। बाउंस बैक करना पड़ेगा भाई उनको, बाउंस बैक आना ही पड़ेगा उनको। और RR को बिल्कुल थोड़ा सा और क्लिनिकल होना पड़ेगा। तीनों दोनों मैच पहले वाले वो हारते हुए जीते हैं, ये वाला मैच बिल्कुल जबरदस्त जीते हैं, लेकिन थोड़ा सा मुझे संजू से और थोड़े रन चाहिए थे यार। लहंगे में वाईफाई, एमआई चौदह मैच ऐसे ही खेले, दो लाख सुपर चैट दूंगा। ऐसा नहीं होगा भाई, ऐसा नहीं होगा। मोनिका, संजू, वो वाओ, काम कूल डिसीजन, गुड कैप्टनसी। शुक्र है भगवान का तुमने कुछ तो बोला। सोहिल अली, नहीं नहीं बिल्कुल अच्छी कैप्टनसी है भाई उसकी। उसे मैंने यार मैं तो उसकी कैप्टनसी की मैंने बहुत तारीफ करी थी पहले मैच में, दूसरे मैच में, स्पेशली दूसरे मैच में मैंने बहुत ज्यादा करी थी कि वो बंदा जिस तरीके से संदीप शर्मा का यूज कर रहा है ना, अगर यही यूज कोई बड़ा कप्तान कर देता शायद अभी तक मार्केट में पता नहीं क्या ही हो जाता। सोहेल अली, छछुंदर के सर पे ना भाए चमेली, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। परफेक्ट सॉन्ग फॉर कौआ जी, ये तुमने गाना लिखा था भाई। हैशटैग माइकल कुरनाल बेवन पांड्या जिंदाबाद, हैशटैग साडा पंजाब, यो ब्रो। मान प्रसाद, भाईजान अब खुल के बोलो, अब तो जीत गए। नहीं नहीं मैं खुल के ही बोला हूं यार। एक्चुअली क्या है ना, मैं वो सारी चीजें ना रिपीट नहीं करना चाह रहा। आ, पहले मैच में हम बहुत ज्यादा हमने उड़ाया, दूसरे में भी हमने ठीक ठाक उड़ाया, तीसरे में पता क्या है यार, वो अब टूट चुका है, गिर चुका है, घुटने पे आ चुका है।
पता क्या, जब आदमी सामने वाला घुटने पे आ जाए ना तो ज्यादा मन सा करता भी नहीं है उसको कुछ कहने का, तो यही एक फर्क है मेरे भाइयों, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। विदाउट इमोजी अगर मैसेज आते रहेंगे तो भाई ज़्यादा बढ़िया रहेगा, वो पढ़े जाते हैं। कुछ लोगों को ना वहम हो जाता है कि हम इमोजी डालेंगे ना गुस्से वाले तो हमारा मैसेज हाईलाइट हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ ढूंढ के पढ़ा जाता है जो बिना इमोजी के मैसेज आता है। नीतीश परमार, छपरी को लात मार के कब हटाएंगे? हे हे हैं, हे हे ही करता है, हे हे, अच्छा हंसता रहता है, अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं अभी तो नहीं हटाएंगे, अभी तो नहीं हटाएंगे मेरे भाई। डॉक्टर घोष भाई कह रहे हैं मधवाल भी इंप्रेसिव है, सेलेक्टर्स का जॉब टफ होने वाला है। नहीं नहीं, अभी कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, आप world cup में जाओ सीधा सीधा, जो टीम ऑलरेडी है वो लेके जाओ, जो होता है ठीक है, उसके बाद आप टी ट्वेंटी में बिल्कुल नंबर एक से लेके पंद्रह तक सारे बदल दो और बिल्कुल नए बदल दो, कोई टेंशन नहीं है। अभी ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, नहीं तो हम ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। bumrah के पार्टनर को सेलेक्ट करने का, नहीं नहीं सिराज ही जाएगा, ये सब मीडिया का बनाया हुआ, जाएगा सिराज ही। मैं तो चाहता हूं मोहित शर्मा को ले जाओ, संदीप शर्मा को ले जाओ, इनमें से किसी एक को ले जाओ, अभी भी टाइम है। बहुत ही स्मार्ट क्रिकेटर हैं दोनों। ये ये टुल्लो को तो खड़ा का खड़ा ही रख देते हैं यार, टुल्लो से मार ही नहीं खा पाते, ये चलाक बहुत हैं ये दोनों। छपरो क्या इंजर्ड नहीं हो सकता बिफोर world cup? मुझे तो लग रहा हो जाएगा। आज उसने बॉलिंग नहीं कराई, हो सकता है एक दो मैच के बाद वो बैटिंग ना करे, हो सकता है एक दो मैच के बाद निकल हो जाए, हो सकता है एक दो मैच के बाद कह दे जी साडे वल्लों फिर इन्नी की सेवा सीगी, मतलब हमारी तरफ से बस इतनी ही सेवा थी, ये हो सकता है ऐसा हो जाए। पराग या तिलक आ सकता है जो अच्छा करेगा world cup में? ना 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 ना, अरे भाई आपकी टीम तैयार है, world cup की टीम बिल्कुल तैयार है, आपको सिर्फ विकेट कीपर सेलेक्ट करने हैं दो बस, और वो भी लगभग लगभग सेलेक्ट ही हैं। विष्णु देखो अगर आप कहते हो तो मैं यहां हां कर दूंगा, हाँ हाँ जा सकते हैं जा सकते हैं, पर इसका फायदा नहीं कोई, दिल से आ नहीं रहा वो वाला जवाब, आ नहीं रहा दिल से वो, ये कंफ्यूज करने वाली बात है खाम का, पर ऐसा होने वाला है नहीं, लगता तो नहीं है। विष्णु, और इनको क्या करना है इन लड़कों को यार, ये लड़के परफॉर्म करते रहे अपना। रियान पराग अभी तो करा है यार उसने तीन चार साल में कुछ करने लगा है, अभी करने दो उसको, एक साल अच्छा खेलने दो, अगले साल भी अच्छा खेलने दो, फिर ले लो टीम में, क्या दिक्कत है, ले लो, क्या खुद ही आ जाएगा फिर, उसको पता है ना बाकी लड़के कैसे गए हैं, तो उसको भी वैसा ही मेहनत करना है।
विष्णु ने लिखा कुछ नहीं है। सुखलाल भट्टी भाई छोड़ दे इसको, अंदर से ना टूट जाए भाई ये। अबे यार तुम मेरे को ऐसे कह रहे हो जैसे मैंने पकड़ा हुआ है उसको। भाई देखो वो उसकी वो ना वो उसका ना वो है, क्या बोलते हैं, बॉलिंग क्यों नहीं कराई उसने बताओ, इसकी नीयत में खोट है। अब ये बोलूं ना बात, क्यों नहीं कराई, ये मुंह बोल लेके भाग लेता है पहले दूसरे मैच में। ये भाई ये अलग ही हैंगओवर में था, अगर ये खुदा ना खास्ता जीत जाता ना पहला मैच, ओए होए इसकी तो बातें तुम सहन नहीं कर सकते थे, ये क्या क्या कर देता दूसरे मैच में तुम्हें पता भी नहीं है आज। लेकिन ये डाउन है थोड़ा, इसलिए मैं ज्यादा बोल भी नहीं रहा हूं। मुकेश जाट लिखा कुछ नहीं है। दिव्यांश डिमरी भाई मूड अच्छा है तो छपरी को कप्तानी से हटाओ। नहीं नहीं मैं नहीं हटा सकता भाई, उसकी करतूतें खुद ही लिपटवा देंगे उसको, चिंता मत कर भाई। बाला साहब जगताप, आज पता चल गया होगा सर सब लोगों को 50 एंड सेंचुरी टाइम पास नहीं होती और ट्रॉफीज लकी होने से नहीं मिलती, बाकी खींच के रखो मीटर। बिल्कुल बात ठीक है भाई, हाँ बिल्कुल बात ठीक है तुम्हारी। रही बात 50 और सेंचुरीज, हाँ वो तो वेस्ट ऑफ टाइम है ना, मतलब खुद से बने ना तो वेस्ट ऑफ टाइम बोल दो। वाह रे वाह रे वाह रे भजनी, वाह रे भजनी। 360 व्यू पॉडकास्ट भाई वो फैंस से रोहित के पोस्टर भी बाहर रखवा लिए स्टेडियम में जाने से पहले, इसका क्या करना है? अरे तो मिल तो गया उनको रिजल्ट। मुंबई इंडियंस एक बहुत भयंकर गलती कर चुकी थी, उसको ठीक करने के चक्कर में एक से बढ़ के एक गलतियां करती जा रही है, करती जा रही है, और जो आज इनके साथ हुआ अगले अगले मैच तक ये क्या करें इनको खुद ही नहीं पता लग रहा। करने दो ना भाई, जो ये कर रहे हैं इनको इनका रिजल्ट मिल रहा है, देख लो तुम्हारे सामने ही तो है। आगे बढ़ते हैं जी। Sanjeev, love from Nepal, yo yo bro. हाँ और मैसेज सीधा कराकर सुधर जाओ। आयुष वर्मा भैया मजा आ गया छपरी को फिर से जलील होते हुए देख के, एक अलग सा सेटिस्फेक्शन मिला है, शक्ल देखने वाली थी, मजा आ गया भैया दिल से। नहीं नहीं हमें भी दिल से ही मजा आ रहा है भाई, एकदम दिल के भी अंदर से एकदम बिल्कुल वहां तक जहां तक देख भी ना पाए कोई। सुरेंद्र सिंह ई ई इसलिए करता है बिकॉज तीन एल हैं, दर्द होता होगा समझो। क्या बात है भाई साहब, कितनी गहरी बात बोली है तुमने सुरेंद्र। हेत पटेल, एक बार तैतीस नंबर जर्सी वाला बोलो, बहुत फनी मजा आता।
एक मिनट भाई, पूरी आइटम करूंगा ना भाई के, भाई भाई के पूरे चालीस रुपए वो देखना भी पूरे कराऊंगा, रुक जा, मैं पूरी आइटम करूंगा चालीस की। नहीं ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये भी नहीं, नहीं ये भी नहीं, ये ठीक है। जय हो मेरा तैतीस नंबर जर्सी श्री श्री एक सौ आठ महाराज पांड्या पुत्र उस्ताद हार्दिक जी को हाथ जोड़ के नमन है कि जहां से आए हो वहीं चले जाओ। हेलो आशीष नेहरा, अब अब कुछ नहीं हो सकता क्या? <laughs> अब कुछ नहीं हो सकता। आशीष नेहरा कह रहा होगा मेरे तरफ देखियो ही मत। अच्छा आशीष नेहरा ने ना भाई प्रूफ, मतलब प्रूफ कर दिया, पता नहीं तो उसने प्रूफ किया, इसने किया, इसने कर दिया कि मुझे क्यों नहीं रोका उन्होंने। वो कहते हैं ना आवा दे आवा दे, इसको कह रहे जावा दे जावा दे। एबीसी रियान पराग हार्दिक से बेटर फिनिशर है। <laughs> वो तो करके बता रहा है भाई। अब वरुण शर्मा भाई love you and your work. कमर दर्द के लिए फर्श पे लेट कर पांव ऊपर उठाकर, हे भाई क्या करवाएगा मेरे से, दीवार पे रखो है, है, है कैसे कैसे भाई, इसमें तो मैं, इसमें तो मुझे चार पांच बंदे चाहिए होंगे। एक तो मेरी दाएं की टांग उठाएगा, एक बाएं वाली। मैं इसमें से एक ही आइटम कर सकता हूं, लेट सकता हूं फर्श पे। अच्छा अच्छा समझ गया, इधर दीवार है मान लो, नीचे फर्श होता ही है, अच्छा इधर लेट के पांव उतर कर लूं, अच्छा ये तो कर लूंगा मैं। हाँ हाँ मैं दीवार भूल गया ना, मेरे को लगा ऐसे बीच में से उन्हें उठाने हैं। अच्छा हर दिन दस मिनट करो, इससे हेल्प हो जाएगी। वरुण भाई बिल्कुल करेंगे, ये तो ये तो आसान तरीका बता दिया आपने यार। ठीक है कहाँ करूं, लाइव कर लेता हूं फिर करूंगा। है थैंक यू मेरे भाई, thank you. C R seven कह रहा है मैं बड़ौदा से हूं, बड़ौदा को संस्कारी नगरी कहा जाता है, हार्दिक से ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था, उसे लगता है गुजरात लोबी उसको ही सपोर्ट करेगी, पर जय शाह सपोर्ट शर्मा, घमंड तोड़ दिया। हार्दिक पांड्या को सबसे गहरी चोट पता कब पहुंची है? जब बीसीसीआई ने उसको औकात दिखाई कि चल निकल, it's okay to be unique, निकल। लेकिन उसको अभी भी वाइस कैप्टन बनाया हुआ है, और अगर ये हरकतें चलती रही उससे भी जाता रहेगा, ये बात याद रखना। क्योंकि it's okay to be unique कैसे हो सकता है यार, हिंदुस्तान का कप्तान है तू, हिंदुस्तान को हारते हुए हारते हुए कह रहा है it's okay to be unique.
प्रोफेसर भाई आज तो मजा आ गया, काश एमआई सब मैच हार जाए, एमआई तो मजा ही आ जाएगा। देखो भाई मैंने वैसे तो उम्मीद नहीं करी थी, मैंने तो वैसे उम्मीद नहीं करी थी कि ये लगातार तीन मैच हार जाएंगे सीरियसली। लेकिन जब मैंने आज सुबह सुबह टीम देखी, दोनों टीमें देखी, दोनों में फर्क देखा, और कहीं ना कहीं मैं टीमों को फिर भी बराबर मान लूंगा, मतलब है नहीं थी बराबर, बॉलिंग में थोड़ा था फर्क, हालांकि उधर bumrah है लेकिन उधर बोल्ट भी था, पर मैं चलो मैं मैं टीमों को बराबर मान भी लूं। एक चीज जो है ना जहां पे जाके मेरा हो जाता है दिमाग सटक जाता है मुंबई को लेके, वो है इनकी नीयत, कप्तान की नीयत। कप्तान की नीयत बहुत मैटर करती है, तो नीयत में खोट बस काम खराब है। अब मैं ये नहीं कह रहा वो एक भी नहीं जीतेगा, अब अगला वो जीतेगा क्योंकि उसको भाई तसल्ली हो चुकी है उसकी, जिसको कहते हैं ना कि अब उसको एकदम पक्के वाली वो हो गई है कि यार अब तो मेरे साथ बहुत बुरा हो चुका है, सिर झुका के आएगा अगले मैच में वो और जीत के जाएगा, देखना। तन्मय कुमार कह रहा है पाजी should we forgive Hardik for the last time? हाँ तो बंदा अपना ही है, कर दी लालच में थोड़ी गलती, मेरी मानो तो ये एमआई मॉर्निंग ज्यादा बकैती है, एमआई मैनेजमेंट ज्यादा बकैत है। लव you. नहीं आज उसकी गलती नहीं है ज्यादा, ज्यादा आज उसकी गलती नहीं है। उसने पहले मैच में मैं कप्तान, मैं वो मैं उसकी टूटी है आज। मुझे मालूम नहीं आप लोग मानते हो कि नहीं मानते हो, बट मुझे लगता है आज उसकी मैं बहुत हद तक टूटी है, चकनाचूर हुई है। शायद मैंने लिखा भी है यहाँ पे घमंड टूटा है टाइप कुछ, आज दिख रहा है स्क्रीन पे, साफ साफ दिख रहा है, टूटा है उसका घमंड, हुआ है, चकनाचूर हुआ है भाई। और हम कौन होते हैं भाई फॉरगिव करने वाले, कौन नहीं। देखो फैंस हैं, AB Cricinfo तो पूरी दुनिया नहीं चला रहा ना मेरे भाई। चलो अच्छी बात है, हमें तन्मय कुमार भाई आ रहा है, बता रहा है, मैं उसको भाई को बता देता हूँ, बस इतना ही है अपना तो, है ना कहानी, या बाकी भाई लोग हैं। मैं फिर बोल रहा हूँ, आज काफी हद तक मुझे वो चिरकुट हरकतें करता हुआ नहीं दिखा। ये तो मैंने ऐसी जगह पे तस्वीर खींची है, वो यूं ही कर रहा था, मैंने खींच ली थी। हाँ मेरा है थोड़ा एडिटर वाला, वो तस्वीर देखो उधर वाली दिख रही है ना वो तस्वीर, I think वो तस्वीर देख के आप लोगों को समझ में आ रही होगी चोट लगी है। लगी तो इसको पहले मैच में भी थी, ये महसूस नहीं कर रहा था, आज चेहरे पे दिखी है। तो अच्छी बात है, अगले मैच में हो सकता है कि और इसको आराम आए और अकल आए, इसके ठिकाने पे आ जाए अकल, तो अच्छा होगा, बढ़िया होगा। और हमें जो स्क्रीन पे दिखेगा हम वो आके बोल देंगे, जैसा कि आज दिखा है मुझे। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, ये जो मनमर्जी है ना, मैं आज बोल नहीं डालूंगा। क्यों नहीं डालेगा तू ऑलराउंडर, तुझे इंडिया के लिए बोल नहीं डालना।
अभी भी rohit sharma को ये बाउंड्री पे खड़ा करता है। virat kohli ने rohit sharma को कितनी बार बाउंड्री पे खड़ा करा अपनी कप्तानी में? virat kohli तो, virat kohli तो करता ही है अपना बाउंड्री लाइन पे fielding. Next big thing, RCB green trade ended 5 trophy franchises fan base. Old captain got sacked and next year IPL career on line. New captain now, now here. From cheering boom to boo. Okay, अगर यही मैसेज हिंदी में लिख देता तो समझ भी आ जाता। ओहो मजा ही आ गया ये बात तो पढ़ के। विरुषभ मेरे भाई दोबारा नहीं लिखना, तेरा मैसेज मैंने रिमूव किया है, दोबारा नहीं लिखना वो नाम जिसका भी है, वो जिसका भी नाम लिख रहा है ना, अगर उसको अपनी प्रमोशन करानी होगी तो मेरे से कांटेक्ट कर ले, फिर कर देंगे। नाम नहीं लिखना बिना मतलब के आगे। कोई अलग बंदा होता तो मैं ब्लॉक ही कर देता, तू पुराना बंदा है इसीलिए। हाँ नेक्स्ट बिग थिंग भाई, थैंक यू। ये बहुत समझ तो नहीं आया मुझे, RCB trade ended 5 trophy franchise, ये वो मुझे समझ नहीं आया। Shubham Shah, Shubham Shah, what do you think about boo and MCA? Boo तो होना ही था, अब बू होना कोई क्राइम तो नहीं है, बू तो होता ही रहेगा, अगले मैच में भी होगा, पर मुझे लगता है फर्क पड़ेगा अब, आज फर्क पड़ेगा, आज से फर्क पड़ेगा, क्योंकि मैं, मैं, मैं बॉडी लैंग्वेज देख के बता सकता हूं आपको कि ये बंदा कितना अकड़ा हुआ है या कितना ढीला पड़ा है, और तुम लोगों को भी फर्क पता लग रहा होगा आज साफ साफ। हुआ है भाई, हुआ है, आज टूटा है थोड़ा, आज हुआ है ढीला, आज अकल आई है ठिकाने पे, अगले मैच में देख लेना तुम, पता लग जाएगा मेरे भाई। आकाश, ग्रेट रिव्यू स्टाइल भाई जी, अरे थैंक यू। और शुभम तुमने कहा ना कि एमसीए, एमसीए क्या, क्या करना है, वो लोग ही कह रहे हैं झंडे बाहर रखवा लिए रोहित के, ये करवा लिया वो करवा लिया, ठीक है रखवा लिया तो रखवा लिया, अपनी हस्ते से कराओ, ले लो अंदर, क्या दे दिया अंदर वालों ने तुम्हें। निंजा लिखा कुछ नहीं भाई। मंगेश भैया बहुत दिन से आपको देख रहा हूं, दिल से बहुत साफ हो, हैं दिल से बहुत साफ हूं, जिंदगी की पहली सुपर चैट है, बस बात करनी थी। अरे थैंक यू मेरे भाई, thank you. Love from Maharashtra, आपसे मिलना की इच्छा है, जय हिंद जय Shri Ram, thank you so much. हाँ हाँ क्यों नहीं यार, ये इच्छा क्या है, ये तो बहुत ही मतलब नॉर्मल सी बात हो जाएगी, और क्यों नहीं मिल लेंगे यार भाई, मैं कोई हार्दिक पांड्या जी की तरह कोई स्टार थोड़ी ना हूं मेरे भाई।
ये बस मैं आता था, ये वीडियो बनाता था, लाइव करता था ढाई ढाई घंटे का, जो दिखता था वो बोल देता था, ज़्यादा शुगर कोटिंग आती नहीं है। हाँ, ये थोड़ी सी कमी है, जो दिल में है वो जुबान पे आ जाता है, जो दिमाग में है वो भी जुबान पे आ जाता है। और डरता सिर्फ भगवान से हूँ, उनसे तो बहुत ज़्यादा डरता हूँ, बाकी किसी के बाप से नहीं डरता, इसलिए सीधा बोल भी देता हूँ। तो बस इतनी सी कहानी है। बाकी तुम लोगों ने सब्सक्राइब वगैरह कर दिया तो शायद बहुत सारे भाइयों को लगता होगा कि ये पता नहीं बहुत बड़ा यूट्यूबर बन गया होगा। मेरे अंदर वो वाला फीलिंग आ भी नहीं रहा है, पता नहीं आ, आ, आएगा भी कि नहीं भी आएगा कभी। कोशिश कर रहा हूँ लेकिन आ नहीं रहा है, वो वाला अंदर से आ नहीं रहा है वो। हाँ, अब वन मिलियन के बाद देखना है कि वो फीलिंग आएगी कि नहीं आएगी, बट आ नहीं रही है। Thank you so much, keep it up. Omkar Shinde लिखा कुछ नहीं है भाई। शुभम वधु वधुकुल, Hardik Pandya as GT captain he was much appreciated, but पूरा मैसेज पढ़ लेता हूं। But as MI captain he is criticized just because Rohit didn't quit the uh, quit the captaincy. Management made him to do it. देखो, मैं अगर शुरू से बोलने लग गया ना, ये लाइव दो घंटे में नहीं खत्म हो पाएगा, ये लाइव साढ़े चार घंटे तक जाएगा, जिसका कोई सेंस नहीं बनेगा। हार्दिक पांड्या को गुजरात में कप्तान बनाया, किसी को झांट फर्क नहीं पड़ रहा था उस टाइम पे, क्योंकि वो टीम इंडिया से उसका पत्ता कटा हुआ था, वो ड्रॉप था, खेलेगा तो खेल लेगा, नहीं खेलेगा तो नहीं खेलेगा, किसी को फर्क भी नहीं पड़ रहा था, नंबर वन चीज। सेकंड चीज, इसलिए उसने अच्छा किया, ट्रॉफी जीता, अप्रिशिएट किया गया, अप्रिशिएशन की ये बात है। रही बात मुंबई में वो क्यों क्रिटिसाइज हो रहा है, रोहित ने कप्तानी नहीं छोड़ी, तुम ये कह रहे हो, क्यों क्यों छोड़नी थी भाई रोहित ने कप्तानी? दस साल में पांच ट्रॉफी हैं, हर दूसरे साल एक ट्रॉफी जिता रहा है, क्यों छोड़ू क्यों छोड़ू? जब मैं हिंदुस्तान का कप्तान हूं, मैं हिंदुस्तान की टीम से बड़ी हो गई मुंबई इंडियंस। मैं ना एक इंफॉर्मेशन के लिए बात बता दूं, मुंबई इंडियंस इंडिया नहीं है, इंडिया में मुंबई इंडियंस है। और यही वाली क्लैरिटी थी नहीं मुंबई की मैनेजमेंट को। मैनेजमेंट, rohit sharma ने कप्तानी नहीं छोड़ी, पहली बात तो क्यों छोड़े जब वो हिंदुस्तान का कप्तान है तो? इतना जबरदस्त उसका world cup गया है, मुंबई इंडियंस को मालूम ही नहीं था इतना अच्छा world cup चला जाएगा उसका। उसके बाद हटाना था, हटा दो, कोई बात नहीं, पूरा हक है। rohit sharma से बात करके हटा सकते थे ना। क्या नाम है आपका? शुभम। शुभम भाई, तुम कहीं पे स्टूडेंट हो, जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, जो भी करते हो, अगर मान लो नौकरी करते हो, तुम्हें निकालने से पहले कुछ कुछ तो कोई बताएगा ना, कोई कम्युनिकेट तो करेगा, कोई मुंह पे आके बोलेगा तो सही, कोई फोन कॉल पे तो बोलेगा, या सिक्योरिटी गार्ड को कह दोगे दरवाजा बंद कर लियो भाई, उसको आने मत दियो, या फिर दूसरा और तुम्हारी जगह पे दूसरा बंदा बिठा दो, तुम घर से नहा धो के चेक की बुरशट पहन के कद्दू की सब्जी बांध के टिफिन में और तुम ऑफिस पहुंचे और तुमने देखा मेरी सीट पे कोई और बंदा बैठा है, और तुमने देखा तुम्हारी सीट पे कोई और बंदा बैठा है, तुम वहां देख के खड़े हो गए, कोई आ रहा था उधर से, उससे पूछा ये कौन है, अरे ये नया आया तेरी जगह पे, कैसा फील होगा भाई तुमको? इस चीज का जवाब अगर है तो दे दो। मैं तुमको सच बता रहा हूं, मैं इस मुंबई इंडियंस की ना मैनेजमेंट को चैलेंज कर रहा हूं, इसको मेरे साथ बिठा दो पंद्रह मिनट, सोलहवीं मिनट में अगर इनके मुंह से मैंने माफी नहीं मंगवा दी ना rohit sharma के नाम पर, फिर मैं भी नहीं हूं, ये बता रहा हूं मैं। बात करते हैं यार बिना मतलब की भाई यार। आगे बढ़ते हैं, तरीका होता है भाई हटाने का, ये कोई बात नहीं है। आगे आते हैं जी। शुभम का हो गया था। World of cricket, thank you brother, लिखा कुछ नहीं है। हर्षित पांडे, फर्स्ट मैच में टिम डेविड को स्पिन के लिए भेजा, खुद नहीं आया हार्दिक, और आज टिम डेविड रोक दिया, पीयूष को भेज दिया, स्पिन खेलना गजब कैप्टन। भगवान जी, भगवान जी कृपा कर देना, शक्ति देना भगवान जी, इतनी शक्ति मुझे देना दाता, इस भाई के ज्यादा मजे में ना लूं, बस इतनी कृपा बनाए रखना। आ, हर्षित पांडे का मैसेज हो गया। कीर्ति सिंह भाई, on a serious note, Hardik की कैप्टनसी को आप कैसे रेट करते हो एमआई में? मैं ना इंसान को ना कभी भी उसकी काबिलियत पे जज नहीं करता हूं, वो कैसे रिजल्ट प्रोड्यूस करता है मैं इस पे भी इंसान को जज नहीं कर पाता हूं, थोड़ा पागल हूं मैं। मेरे सामने तुम ना एक गरीब से गरीब आदमी बिठा दो, अनपढ़ से अनपढ़ आदमी बिठा दो, लेकिन उसकी नीयत में खोट नहीं होगा, अगर उसके दिल में कोई चोर नहीं होगा ना, मेरे लिए वो इंसान हीरा है, हीरा। शायद समझ गए होगे मैं क्या बोल रहा हूं।
मुंबई इंडियंस में मैं रोहित हार्दिक पांड्या की कप्तानी को कैसे रेट करूंगा? जिन्होंने रखा है अभी तो उनको नहीं समझ में आ रहा है इसको किस रेट लाए हैं, किस रेट निकालें, तो हम क्या रेट करेंगे भाई उसकी कप्तानी को। लेकिन मैंने जो ये एग्जाम्पल दिया ना मेरे भाई, ये बहुत ही परफेक्ट है। मैं तो इस तरीके से बंदों को जज करता हूं। मैं एक बात बताता हूं तुम्हें, मेरे पास ना बहुत सारे स्पॉन्सर आते हैं लोग, कोई कहीं से मैसेज कर रहा है, कोई कहीं से मैसेज कर रहा है। मैं उनके साथ ना पाँच मिनट दस मिनट बात करता हूँ। मुझे दस मिनट बात करने के बाद समझ में आ जाता है इस बंदे का क्या सीन है क्या नहीं है। मेरे साथ ना ट्यूनिंग बड़ी कम बैठती है बहुत सारे लोगों की, और जिसकी बैठ जाती है उसकी लंबे टाइम के लिए बैठती है। तो मैं उनको भगा देता हूं फिर कि मैं नहीं भाई तेरे साथ नहीं हो पाएगा अपना काम। और जिनके साथ एक बार हो गया फिर उनके साथ हो गया। मैं इंसान को देख के बता सकता हूं कि ये बंदा कभी पीठ में छुरा घोपेगा कि नहीं घोपेगा। ब्लैक माम्बा, अजब तेरी माया अजब तेरे खेल, छछुंदर के सर पे चमेली का तेल। हार्दिक के लिए लाइन वैसे ब्लैक माम्बा स्नेक का नाम है जैसे कोबरा। ओके भाईजान, जैसे तुमने लिखा मैंने वैसे पढ़ दिया भाई। मोहित दलाल, हेलो भाई, एमआई एक शर्त पे जीत सकती है अगर सचिन सर को इंपैक्ट प्लेयर ले आए। मुझे तो एक बार लग रहा था कहीं आज इंपैक्ट प्लेयर आ ही ना जाए सचिन तेंदुलकर टीम के अंदर। बाकी इतना हार्दिक को बू करना गलत है। नहीं नहीं यार देखो, एक बार तो वानखेड़े वालों का भी बनता था ना यार, इतने दिन से रोक के बैठे थे अपनी बू, आसान नहीं होता यार इतने दिनों से वो। तुम तो ये एक आदमी पान खा रहा है, बड़ी देर से रोक के बैठा, जगह ढूंढ रहा है थूकने की, अब उसने थूक दिया, तुम कह रहे हो भाई गलत बात है। देखो थूकना गलत है लेकिन अंदर रखना भी तो गलत है ना। एक बार तो उनका भी बनता था, अगली बार से थोड़ा आराम आ जाएगा। अलूर इन स्टाइल, हार्दिक इतना भी गलत नहीं है। माही भाई और हार्दिक में सिर्फ एक फर्क है, माही भाई मैंने मैच फिनिश करते हैं और ये टीम फिनिश करता है, बिल्कुल एक स्लाइटली सा ही फर्क है, बहुत ज्यादा फर्क तो है भी नहीं है। मैं बिल्कुल मानता हूं ये बात, छोटा सा ही फर्क है ना, लोगों को समझना चाहिए, लोग भी तो नहीं समझ रहे हैं ना यार। बताओ, इतना छोटा सा फर्क है फिर भी नहीं मानते। आयुष तोमर भैया सेकंड अप्रैल है, तेरह इयर्स ऑफ world cup 2011। अरे हाँ आज दो अप्रैल है भाई, बिल्कुल दो अप्रैल को हम लोग world cup जीते थे यार, बिल्कुल दो अप्रैल 2011, बहुत ही बढ़िया यार, सही याद दिलाया। शबीना, इतना ट्रोल होने के बाद कैप्टनसी क्यों नहीं छोड़ देता ये? अरे तीन ही मैच हुए हैं, इसको अभी भी लगता है मैं rohit sharma हूं, पांच हार के ट्रॉफी जीत जाएगा। मेरी एमआई और पंजाब फेवरेट टीम है, लेकिन एमआई को हारता देख के बहुत खुशी हो रही है। कॉन्ग्रेचुलेशन।
तुम्हें खुशी तो हो रही है कम से कम। Ankit Patil, the real captain of GT is Ashish Nehra. बिल्कुल बिल्कुल है, इससे कोई डिनाई नहीं कर सकता। विनामरा विनामरा शर्मा, अगर मुंबई क्वालिफाई नहीं कर पाता है तो क्या हार्दिक का करियर खत्म हो जाएगा? Huge love and respect from Jaipur, एक बार नाम ले लो। हाँ हाँ विनामरा भाई ले लिया यार नाम यार, जयपुर वालों को तो मैं वैसे ही नहीं भूल पाता हूँ, जयपुर वालों के साथ तो मेरा गहरा प्यार है, बहुत गहरा, हाँ इतना गहरा कि मिली निरा गुमी हो गया। Thank you. तुमने लिखा अगर क्वालिफाई नहीं कर पाएगा तो क्या हार्दिक का करियर खत्म हो जाएगा? नहीं नहीं, हार्दिक का करियर नहीं खत्म होगा, जिसका ऑलरेडी खत्म ही है उसका और क्या खत्म होगा, तो इससे ज्यादा खत्म नहीं हो पाएगा, इतना तो चलता ही रहेगा। करियर क्या है यार, आठ महीने टांग पकड़ के बैठा रहता है घर पे, टेस्ट के ये लायक नहीं है, ऐसा बोलता है कि मैं तो खेल ही नहीं पाऊंगा टेस्ट, वनडे वैसे भी कम ही होंगे अब आगे आगे, टी ट्वेंटी की मेल में मेन मेन मलाई नोचने आ जाता है, और आईपीएल के तो फिर फिट रहना ही है तीन चार महीने मेहनत करके। अदिवनी अदिवनी कौशिक, चार चवन्नी घोड़े पे, हाँ अंबानी या हार्दिक मेरे नहीं यार, गलत बात है। अच्छा अच्छा, ये चैंट किया है अंबानी मैम के पीछे, वो चली गई तुरंत वहां से, नहीं ये गलत बात है, ये गलत है। देखो देखो इसको मैं गलत बोलता हूं, इसको मैं बहुत ही गलत बोलता हूं, ये नहीं करना भाई। दिलशाद सिंह पन्नू भाई लिखा नहीं है तुसी कुछ, पन्नू भाई तुसी चुप किदा रह गए, मैंने तो यकीन ही नहीं हो रहा। Thank you भाई, thank you. Pranav, आज भी एग्जीक्यूट नहीं हुआ, पहले भी तीन लगातार मैच हारे हैं, ये कोई नई बात नहीं है, बस तैतीस नंबर हरकतें सही कर दो, टाइम है अभी भी एमआई फैन। बिल्कुल सही बात है, यही बोल रहा हूं मैं, डे वन से बोल रहा हूं मैं, यही बोल रहा हूं अभी। नहीं आज आज हुई हैं थोड़ी हरकतें ठीक हुई हैं आज, पहले से आराम है। देखो जब आदमी बहुत बड़ा बीमार होता है ना और अजीब अजीब हरकतें हो रही होती हैं, फिर थोड़ा आराम हो जाता है ना, फिर बोलते हैं उसको ऐसा। आज हुआ है आराम। Still cricketer Nehal Wadhera still sitting out. भाई ग्यारह ही तो खिला सकते हैं, अब तो बारह भी अलाउड हो गए हैं, तेरह चौदह थोड़ा ना उतारेंगे। पुलकित, प्रणाम भैया, प्रणाम भाई, आज बहुत दिनों के बाद लाइव में आया हूं। हाँ यार पुलकित, बहुत दिनों के बाद आए हो यार, रोज बाद में देख रहा हूं वीडियो, टॉस में बिहेव नहीं बोलना था, ऐसे फुटबॉल फैंस को बड़ा पैशनेट बोलते हैं, और यहाँ फैंस के मोराल मोराल पे ज्ञान पेल रहे हैं, ये पराग वाली मेचोटी मुझे भी दे दो कोई। <laughs>
पराग को तो बहुत, पराग की तो मेच्योरिटी यार नेक्स्ट लेवल पे आ गई है। मुझे इतना नहीं समझ में आ रहा है, ये ठेकेदार बना हुआ है क्या संजय मांजरेकर? ये तो ऐसे रिएक्ट कर रहा है जैसे इसने घर पे बर्थडे पार्टी रखी है और बच्चे ना छेड़खानी कर रहे हैं, कोई सोफे पे चढ़ रहा है, कोई रिमोट को यूं यूं कर रहा है, ठीक है, कोई, कोई और वहां वहां बंदे बोल देते हैं बेटा बिहेव, बेटा बिहेव बिहेव। इसने बर्थडे पार्टी रखी हुई थी क्या भाई जो ऐसे रिएक्ट कर रहा था ये? अड्डी घुमन, सत श्री अकाल भाजी, सत श्री अकाल वीरे। ये हमारे छपरी जी के साथ क्या हो गया? साठ सती सुनी है भाजी, तुझे तो सुनी होनी है, ਉਹੀ ਲੱਗੀ है भाजी, लगी नहीं है एक्चुअली, ਉਹੀ ਚੜੀ है ਇਹਦੀ। हाँ बस जेड़े जेड़े पंजाब तो ने समझ जाना। क्रिश भाई जो हम जो कह रहे ग्रीन जोसेफ लोकी टोपला, और नहीं ग्रीन बाहर नहीं होता यार, ग्रीन मैच विनर है। ग्रीन की सेंचुरी आ रही है आने वाले मैचेस में, याद रखना ये बात। सेंचुरी नहीं आएगी तो सत्तर अस्सी आ रहा है उसका, टुल्ला है ना इसलिए साठ सत्तर पे जाके बॉल खड़ी करेगा वो। ऋषभ राजपूत, हार्दिक, हार्दिक ये लड़की क्यों प... हाँ ये लकड़ी क्यों पड़ी है झाड़ में, यही किया इसने। अच्छा भला गुजरात में सब चल रहा है भाई, इज्जत भी मिल रही है, एक ट्रॉफी भी जीत गया, दूसरे साल फाइनल भी खेल गया, ठीक है। हे लकड़ी क्यों पड़ी है झाड़ में, आजा घुस जा मेरी, घुस क्या जा, मैं खुद घुसाऊंगा ले पकड़ के। अरे भाई क्यों भाई? योगेश भाई ने आईफोन से मैसेज किया, लिखा कुछ नहीं है, बाकी लोग भी आईफोन यूज करते हैं, ऐसी बात नहीं है, मार्केट में इन, हम बहुत अमीर हो रहे हैं लोग। हाँ बस मेरे पास ही नहीं है भाई। एटीट्यूड किंग भैया हार्दिक में खींच के रखा है, बिल्कुल ढील नहीं देनी है। <laughs> उसको देख लो यार, थोड़ा तरस खा लो उस पर, तरस खा लो कुछ। क्यों तुम्हें दया नहीं आ रही? हे निर्दय, इतने निर्दय कैसे हो गए हो तुम? अब तो मुझे ही तरस आने लग गया है। एल के मीना, हमारा खोटा सिक्का रियान पराग चल गया, चल नहीं गया, वो मिचोटी दिखा रहा है, वो वो तुक्का नहीं है उसका एक्चुअली। अब इसने चिरकुट हरकतें छोड़ दिया, तो देख लो रिजल्ट सामने। हाँ देखो भाई, चिरकुट हरकतें से याद आया, रियान पराग परफेक्ट एग्जाम्पल है। पहले पिछले साल, उससे पिछले साल ये भाई देखो ये अजीब अजीब हरकतें कर रहा था फील्ड में, कमेंटेटर भी टोकते थे इसको, रिजल्ट नहीं था। अब देख लो सीधा चल रहा है, बात भी ठीक करके गया है आज इंटरव्यू में। ऑरेंज कैप सिर पे है भाई साहब, छोटी बात नहीं है। और राजस्थान का बेस्ट आना बाकी है, बिल्कुल ये उनके लिए पॉजिटिव चीज है भाई। राजस्थान अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ, छह पॉइंट अंदर है उनके।
भाई आपको 2019 से रेगुलर वीडियो देखता हूं। 2019 से? अबे मैंने चैनल 2021 में बनाया है, भाई झूठे कतई आंटी वाली बात कर रहा है कि भाई ठीक ठीक लगा ले, तीन महीने पहले तेरे से लेके गई हूं। आंटी झूठ मत बोल, दुकान पिछले हफ्ते खुली है। डेढ़ मिनट, डेढ़ घंटा हो गया है, डेढ़ घंटा क्या बोली जा रहा हूं, डेढ़ बज गया है सुबह का, और मैं एक बज के चालीस मिनट पर सो जाऊंगा बस, अगर तुम इजाजत दो तो, ठीक है। और मुझे लगता है तुमको देनी पड़े। मैं भी तो यही बोले जा रहा हूं, मैं भी तो यही बोल रहा हूं भाई। उसने बोल दिया तो हा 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 का बोल दिया, हम यहां बोल रहे हैं उसका कुछ नहीं है भाई, हम भी तो यही बोल रहे हैं भाई। चलो जी, thank you so much, good bye, मिलते हैं भाई लोगों कल। खींच के रखो मीटर, थैंक यू. क्या देख रहा है भाई, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो। मेरी आंखों में आज गुस्सा है, मैं अपने श्री श्री हार्दिक जय, जय हो मेरा तैतीस नंबर जर्सी, मैं आज अपने उस्ताद जी के साथ हूं। असवैधानिक, असवैधानिक ही होता ना, हाँ, असवैधानिक तरीके से पिटाई की गई है मेरे पांडु भाई की। किस्मत ने घुमाया, मुंबई इंडियंस पहुंचाया, हूं यारों का मैं यार, दुश्मनों का दुश्मन, देख लग गए लंदन। एक ही बात कहूंगा, rohit sharma के साथ गलत नहीं करना चाहिए था। शरीफ इंसान की आत्मा दुखाई है तुम लोगों ने, और उन तमाम करोड़ों फैंस का दिल तोड़ा है जो rohit sharma के साथ अटैच थे। और मुंबई इंडियंस में अगर rohit sharma का कंट्रीब्यूशन हटा दो, अब तुम्हारी कैबिनेट में जो ट्रॉफी रखते हैं ना, वहां डब्बा रखा रह जाएगा, कुछ नहीं है। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर भाई लोगों। आ जाओ जरा करते हैं बातचीत। मेरा दिल भी कितना फुद्दू है, ये बार बार हार्दिक को जलील करता है। ओ मेरे हर दू हर दू हर दू, मेरे हर दू मेरे हर दू। हम किसी भी उम्र में जलील हो सकते हैं जाना, तू मेरे हिस्से की जलालत वानखेड़े में बचा के रखना। वेदांत भाई थैंक यू। अब आज जाने दो, काली स्क्रीन पे भी नहीं पीछा छोड़ रहे हो तुम। जो हमसे जलते हैं ना भाई, जो बाकी यूट्यूबर हमसे जलते हैं, देखो हो सकता है कोई हमें अप्रिशिएट भी करता हो अंदर ही अंदर, हालांकि जो जलते हैं उनसे झांट फर्क नहीं पड़ता मुझे, और तुम लोगों को भी नहीं पड़ना चाहिए है, मजे लिया करो बिल्कुल। वो मर जाएंगे ये चीज देख के। अबे काली स्क्रीन पे भी आठ हजार लोग बैठे हैं इसकी, हाँ अटैक आ जाएगा उनको। और कौन सा गाना सुनाऊं बताओ?
मेरी झोली छोटी पड़ गई रे, इतना दिया मेरी माता। <laughs> मजे आ रहे हैं आज मुझे। Thank you, good bye, thank you, कल मिलते हैं सुबह video. Thank you so much.